दोस्तों अगर आप लोग भी crypto से पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो आप लोगों ने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं PancakeswapKya है एंड PancakeswapSwap की हेल्प से आप लोग किस तरीके से पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज वाली हमारी इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं पीसी की स्क्रीन के ऊपर। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे PancakeswapKya है एंड PancakeswapSwap की हेल्प से आप लोग किसी भी टोकन को कैसे स्वैप कर सकते हैं। एंड आपने देखा होगा लोग Binance जैसे एक्सचेंज पर टोकन की लिस्ट होने से पहले ही उसे PancakeswapSwap पर कैसे बाय कर लेते हैं और PancakeswapSwap की हेल्प से आप लोग पैसिव इनकम कैसे जनरेट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग पूरा डिस्कस करने वाले हैं। और इस वीडियो को देखने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोगों ने मेटामास्क वाला वीडियो हमारा नहीं देखा जहां पर मैंने एक्सप्लेन किया था कि मेटामास्क क्या है, तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के आई बटन पे मिलेगा, तो उस वीडियो को जाकर पहले देख लीजिएगा, उसी के बाद ये वीडियो देखिएगा, तभी आप लोगों के सभी डाउट यहाँ पर क्लियर होंगे। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि ये PancakeswapSwap आखिर है क्या। PancakeswapSwap दोस्तों एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है। डिसेंट्रलाइज का मतलब यह है कि यहाँ पर कोई भी ऐसी सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है जो कि PancakeswapSwap को कंट्रोल कर सके या फिर अपनी मनमर्जी कर सके। हम लोग यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं जहाँ पर मैं Binance और PancakeswapSwap को कंपेयर करने वाला हूँ। दोस्तों Binance एक सेंट्रलाइज एक्सचेंज है और वहीं बात की जाए PancakeswapSwap की जो कि डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है। अब दोस्तों सेंट्रलाइज का मतलब ये है जहां पर सेंट्रलाइज अथॉरिटी रहे जो कि अपने एक्सचेंज के साथ कुछ भी चाहे मनमर्जी कर सकती है। Binance एक्सचेंज का हम लोग एग्जांपल ले रहे हैं जहां पर Binance एक सेंट्रलाइज अथॉरिटी या फिर Binance एक सेंट्रलाइज एक्सचेंज है, जहां पर इनके जो भी हेड रहेगा वो सब जो चाहेंगे अपने एक्सचेंज के साथ कर सकते हैं। वहीं पर PancakeswapSwap की बात की जाए तो PancakeswapSwap में ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर कोई भी एक हेड नहीं है जो कि इसे कंट्रोल कर सके। यहाँ पर आप ही खुद ही के मालिक हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को यहाँ पर किसी भी तरीके का लॉस होता है तो भी उसके आप लोग जिम्मेवार रहेंगे, और अगर आप लोगों को यहाँ पर कोई प्रॉफिट होता है तो उसके भी आप ही हकदार रहेंगे, राइट। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि अगर देखा जाए कि दोनों में सेफ क्या है, तो दोनों ही अपनी अपनी जगह सेफ है और दोनों ही अपनी अपनी जगह यहाँ पर रिस्क फैक्टर भी लेकर आते हैं। जहाँ पर बात की जाए सेंट्रलाइज एक्सचेंज की लाइक Binance की, तो एक तरीके से वो सिक्योर भी है, जहां पर अगर आप लोग अपने फंड को रखते हैं तो वहां पर आपका फंड सिक्योर रहेगा। इन केस अगर Binance में हैकिंग हो जाती है, वहां पर बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, तो उस केस में आपका अगर फंड Binance में रहेगा तो वहां पर भी आपको लॉस हो सकता है। वहीं बात की जाए PancakeswapSwap की, तो यहाँ पर आप लोगों को ऐसा कोई प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगा, because यहाँ पर कोई भी सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है और कोई भी यहाँ पर इसे हैक नहीं कर सकता।
राइट। सो अब हम लोग जानते हैं इसके फीचर्स के बारे में, कैसे आप लोग इनके फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा, तो मैं कनेक्ट वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। आप लोग चाहें तो TRUST WALLET के साथ PANCAKESWAP को कनेक्ट कर सकते हैं या फिर मेटामास्क के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, अगर आप लोग PANCAKESWAP पर आ रहे हैं तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ही आना, जो कि है PancakeSwap.finance। अगर आप लोग किसी भी दूसरी वेबसाइट के ऊपर चले जाते हैं जो कि PANCAKESWAP की तरह दिखती है, तो वहाँ पर वो एक स्कैमर की वेबसाइट है। अगर आप लोग एक बार स्कैमर की वेबसाइट के ऊपर चले जाते हो और अपना वॉलेट कनेक्ट कर लेते हो, तो उस केस में आपका वॉलेट हो जाएगा साफ, आपके सभी फंड को हैकर चुरा लेगा। तो इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैं मेटामास्क के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा कि मेरा ऑटोमेटिकली मेटामास्क PANCAKESWAP के साथ कनेक्ट हो चुका है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर मैंने पहले से इसे अप्रूवल देकर रखा हुआ है। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि आप लोग पता कर सकते हैं कि आपने अपने वॉलेट का एक्सेस किन किन वेबसाइट के ऊपर दिया हुआ है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, मेटामास्क पर आइएगा, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पर कनेक्टेड साइट्स के ऊपर क्लिक करना। एंड अभी तुम लोग देख सकते हो जितनी भी वेबसाइट आप लोग देख पा रहे हैं ना, इन सभी वेबसाइट के पास मेरे मेटामास्क वॉलेट का एक्सेस है। तो मतलब ये जब वेबसाइट चाहे तो मेरे वॉलेट को एक्सेस कर सकते हैं। तो आपको हमेशा रियल जेन्युइन वेबसाइट के अंदर ही अपना वॉलेट कनेक्ट करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अभी हम लोग सबसे पहले ट्रेड के ऊपर जाते हैं, जहां पर आपको दो फीचर देखने को मिलते हैं, एक्सचेंज का और लिक्विडिटी का। तो मैं एक्सचेंज के ऊपर क्लिक कर देता हूं। अगर आप लोग मोबाइल के अंदर PANCAKESWAP को यूज़ करना चाहते हैं तो TRUST WALLET के अंदर डैप के अंदर जाकर भी PANCAKESWAP को यूज़ कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको स्वैप का फीचर देखने को मिलेगा, जहाँ पर ऊपर BNB है, नीचे आप किसी भी टोकन में से स्वैप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग PANCAKESWAP के ऊपर सिर्फ वही टोकन्स को स्वैप कर पाएंगे जो कि BEP20 network के ऊपर रहेंगे। फॉर एग्जांपल मैं आ चुका हूँ कॉइन मार्केट कैप के ऊपर एंड यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ सेफ पोल को, यानी SFP को। एंड यहाँ पर आने के बाद इसके कॉन्टैक्ट एड्रेस को आप लोग देखिएगा, ये BEP20 चैन के ऊपर बना है। तो यहाँ पर जो भी टोकन दोस्तों BEP20 या फिर Binance Smart Chain पर बने हैं, उन सभी टोकन्स को आप लोग PANCAKESWAP के ऊपर इजीली स्वैप कर पाएंगे। PANCAKESWAP दोस्तों Binance चैन का ही एक्सचेंज है, जहां पर BEP20 network पर कोई भी टोकन बना है उसे इजीली आप स्वैप कर पाएंगे। अगर कोई टोकन दोस्तों इथेरियम चैन के ऊपर बना है, फॉर एग्जांपल सेंट, आप किसी भी टोकन को सर्च करके चेक कर सकते हो किस चैन पर बेस्ड है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने सेंट को सर्च किया, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो इनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस के अंदर ये इथेरियम एंड सोलाना चैन पर बेस्ड है, यानी यहाँ पर ये Binance चैन पर बेस्ड नहीं है। तो आप लोग इसे अगर स्वैप करना ही चाहते हैं तो उस केस में आप लोग यूनिस्वैप को यूज़ करेंगे, क्योंकि यूनिस्वैप दोस्तों इथेरियम बेस्ड जितने भी टोकन्स रहते हैं उनको स्वैप करने में आपकी हेल्प करता है। तो ये डाउट आप लोगों का क्लियर हो चुका है।
तो दोस्तों अगर आप लोग Pancakeswap पर किसी भी टोकन को स्वैप करना चाहते हो तो आपके पास बीएनबी होना चाहिए। बीएनबी आप लोग कैसे डिपॉजिट करेंगे, आपको मेटामास्क के ऊपर चले जाना है, आपके स्मार्ट चैन के एड्रेस को आपको कॉपी करना है एंड किसी भी एक्सचेंज पर जाकर आपको बीएनबी को बाय कर लेना है एंड इस एड्रेस के ऊपर आपको बीएनबी को सेंड कर देना है। आप जब भी अपने मेटामास्क एड्रेस के ऊपर बीएनबी को मंगवाएंगे तो वहाँ पर आपसे नेटवर्क पूछा जाएगा, तो नेटवर्क के अंदर हमेशा बीप ट्वेंटी या फिर बीएससी को ही आपको सेलेक्ट करना है, तभी आपके बीएनबी आपके मेटामास्क के अंदर आएंगे, अदरवाइज नहीं आएंगे। सो, यहाँ पर दोस्तों नीचे आपको वो टोकन सेलेक्ट कर रहे हैं जिसके अंदर आप लोग इसे स्वैप करना चाहते हैं। तो ये Pancakeswap का खुद का टोकन है केक, तो इसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करना बिल्कुल सिंपल है, सिंपल से आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक करना है। देख सकते हो यहाँ पर केक आ चुका है। तो आपके पास जितना भी बैलेंस होगा, तो मेरे पास अभी अकाउंट के अंदर zero point zero one nine six B N B है, तो यहाँ पर मैं मैक्स के ऊपर क्लिक करता हूँ। जितने भी बी एन बी है उसको यहाँ पर मैं केक के अंदर स्वैप कर सकता हूँ और मुझे इतने बी एन बी के बदले में four point four nine cake मिलेंगे, राइट। तो यहाँ पर आप लोग मैनुअली भी टाइप कर सकते हैं कि आपको कितने बी एन बी के बदले में स्वैप करना है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों सेलेक्ट कर लेता हूँ seven eight, right, zero point zero seven eight को मैंने सेलेक्ट किया। अभी यहाँ पर मुझे स्वैप के ऊपर क्लिक कर देना है। स्वैप के ऊपर आप लोग जैसे क्लिक करेंगे आपको कंफर्म स्वैप के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पर मैं कंफर्म स्वैप के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। मेटामास्क की तरफ से आपके पास एक पॉपअप आएगा जहाँ पर आपको एक छोटी सी फ़ी पे करनी पड़ेगी। अब ये फ़ी दोस्तों अप्रोक्स पच्चीस रुपये से लेकर पचास रुपये के बीच के अंदर हो सकती है। तो यहाँ पर मैं कंफर्म के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बोलेगा ट्रांजैक्शन सबमिटेड। तो यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों राइट साइड के अंदर एक पेंडिंग का सेक्शन देखने को मिलेगा। रिसेंट ट्रांजैक्शन के ऊपर आप लोगों को चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद <clears throat> आप लोग देखिएगा कि जो आपका स्वैप था वो पेंडिंग में है और अभी यहाँ पर ये हो चुका है सक्सेस। सक्सेस होने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके का नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। तो अभी तुम लोग देख सकते हो यहाँ पर मेरे अकाउंट के अंदर जो बैलेंस है वो हो चुका है four point zero seven cake. तो यहाँ पर अभी मेरे पास बी एन बी थे पहले जिसको मैंने स्वैप कर लिया केक टोकन के अंदर। अभी अगर आपको फिर से केक को बी एन बी में करना है स्वैप, तो आपको क्या करना है, ये एरो की हेल्प लेनी है। इस एरो की हेल्प से आप लोग ऊपर नीचे कर सकते हो आपस में। तो यहाँ पर मैंने केक को नीचे से ऊपर कर लिया। टोकन्स को सेल करना चाहते हो तो मैक्स के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इनेबल के एक अप्रूवल के लिए यहाँ पर आपके पास फ़ी आएगी पाँच से दस रुपये की, वो फ़ी पे कर देना और फिर आपको स्वैप के ऊपर क्लिक कर देना। तो यहाँ पर फिर से आपके जो केक है वो स्वैप हो जाएंगे बी एन बी के अंदर। एंड दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को स्वैप के साइड में सेटिंग का आइकन देखने को मिलता है। बेसिकली ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। कई बार क्या होता है, कुछ ऐसे टोकन्स होते हैं दोस्तों जो कि स्वैप नहीं होते और उस टाइम पर हमें वहाँ पर एरर देखने को मिलता है। वहाँ पर आपको बताएगा कि आपके इनसफिशिएंट फंड है, तो उस केस में आपको क्या करना है, आपको सेटिंग पर आना है एंड यहाँ पर आपको स्लिपेज टॉलरेंस देखने को मिलेगा।
यहाँ पर आपको स्लिपेज को सेलेक्ट करना होता है। अब दोस्तों होता क्या है, जो सही प्रोजेक्ट रहते हैं वहाँ पर आपको स्लिपेज 0.1 में भी काम चल जाता है, 0.5 में भी आपका काम चल जाता है, यहाँ तक कि मैक्सिमम एक के अंदर भी काम चल जाता है। लेकिन जैसे ये जो शिबा इनू या फिर जितने भी दूसरे प्रोजेक्ट है, सेफ मून, यहाँ पर आप लोगों को कई कई बार दोस्तों 10 से 12, 13, 15, 14, 16 इस हिसाब से यहाँ पर स्लिपेज रखना पड़ता है। आप लोग दोस्तों जितना ज़्यादा स्लिपेज लेंगे उतना ज़्यादा आपको BNB के अंदर फ़ी पे करना पड़ेगा। अगर आप 0.5 स्लिपेज लेकर किसी भी टोकन को स्वैप करेंगे तो उस केस में आपका जो फ़ी है वो 20 से 40 रुपये के बीच में लगेगा। अगर आप स्लिपेज ले रहे हो यहाँ पर 13, 14, 15, उस केस में आपको 150 से 200 रुपये की BNB में फ़ी पे करनी पड़ेगी। यहाँ पर आप लोगों को आपकी ट्रांजैक्शन स्पीड देखने को मिल जाती है। ट्रांजैक्शन स्पीड आपको तभी यूज़ करना चाहिए कि ऐसा कोई टोकन है जो कि आपका ईजिली स्वैप नहीं हो रहा, तो यहाँ पर आप लोग उसे फास्ट करके स्लिपेज थोड़ा बढ़ाकर उसके बाद यहाँ पर आप क्रॉस कर दीजिएगा और स्वैप कर लीजिएगा उस टोकन को। तो यहाँ पर ये सेटिंग आपकी सेव रहेगी। और ध्यान रखिएगा कि अगर कोई टोकन 0.5 या 0.2 के अंदर भी हो रहा है स्वैप, तो उसको ज़्यादा में तो उस टोकन को आपको ज़्यादा स्लिपेज रखकर स्वैप करने की ज़रूरत नहीं है, फालतू में ज़्यादा फी देने की कोई फ़ायदा नहीं है। और दोस्तों अक्सर क्या होता है कि आप लोगों को कुछ ऐसे टोकन्स को स्वैप करना होता है जो कि इस लिस्ट में नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लेने वाला हूँ SFP का, ठीक है। तो या फिर आप किसी भी ऐसी टोकन को सेलेक्ट करना जो कि BEP20 network पर बेस्ड हो, यानी Binance चैन के ऊपर वो टोकन बना हुआ हो। तो यहाँ पर मैं जैसे सेफ पोल को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको जिस भी टोकन में स्वैप करना है उसको हमेशा नीचे रखना है। तो यहाँ पर मैं केक को सेलेक्ट करके यहाँ पर SFP के कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को SFP already यहाँ पर शो कर रहा है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस से इसे ऐड करके रखा है। अगर आप फर्स्ट टाइम ऐड करेंगे तो यहाँ पर इसको एग्री करने के लिए बोला जाएगा, तो सिंपल सा आप एग्री कर देंगे। अगर अब मैं चाहूँ तो अपने BNB को SFP में यानी सेफ पोल के अंदर स्वैप कर सकता हूँ। तो आप किसी भी टोकन के कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस के थ्रू जो भी Binance चैन पर बेस्ड है उनके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को आप लोग यहाँ पर आकर पेस्ट कर देना एंड उस टोकन को आप लोग ईजिली स्वैप कर सकते हैं। अब दोस्तों मानकर चलो कि यहाँ पर मैंने जो है केक को स्वैप किया था, तो यहाँ पर आप केक को देख सकते हैं। अब ये केक मेरे मेटामास्क के अंदर कैसे शो होगा, तो ये भी एक सबसे बड़ा क्वेश्चन है। अभी आप देख सकते हो मेरे मेटामास्क के अंदर यहाँ पर मुझे शो नहीं हो रहा कि मेरे केक आए हैं कि नहीं आए। अभी कैसे शो होंगे, तो आपको क्या करना है, सिंपल से जाना है कॉइन मार्केट कैप के ऊपर एंड जिस भी टोकन को आप लोगों ने बाय किया है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं PancakeSwap को लिख देता हूँ। Pancakeswap मैंने सर्च किया एंड इसका जो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है BEP20 वाला, बाकी के आपको नहीं कॉपी करने हैं, जैसे सोलाना चैन पर भी है, इथीरियम चैन पर भी है, तो आपको सिर्फ PancakeSwap पर आपने बाय किया तो वो BEP20 पर ही बाय हुआ है। तो आपको क्या करना है, इसके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को कॉपी करना है एंड चले जाना है मेटामास्क के ऊपर एंड यहाँ पर आने के बाद इंपोर्ट टोकन्स नीचे आपको शो होगा, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड इसके कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को आपको पेस्ट कर देना है, ऐड कस्टम टोकन के ऊपर क्लिक कर देना है, इंपोर्ट टोकन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। सो अभी तुम लोग देखिएगा कि जहाँ पर पहले आपने जो टोकन्स को बाय किया था वो शो नहीं हो रहे थे, लेकिन अभी कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस ऐड करते ही आपके केक टोकन यहाँ पर जो है शो हो चुके हैं।
उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर ट्रेड के अंदर जो नेक्स्ट फीचर है वो लिक्विडिटी का। लिक्विडिटी के बारे में मैं ज़्यादा इस वीडियो में बात नहीं करूँगा। लिक्विडिटी के लिए मैं किसी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा इसके लिए, जहाँ पर हम लोग पूरे डिटेल में बात करेंगे। लिक्विडिटी बेसिकली फार्मिंग को बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक फीचर देखने को मिलेगा अर्न का। अर्न के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर फार्म्स एंड पूल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। फार्म्स बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया लिक्विडिटी का मतलब ही फार्मिंग है, ठीक है। जहाँ पर अगर आप लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं देन उसके बाद आप फार्मिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हम लोग एक बार स्किप करते हैं। उसके बाद हम चलते हैं पूल्स के अंदर। पूल्स में आने के बाद यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग यहाँ पर पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हैं। पैसिव इनकम यानी आप लोग यहाँ पर कुछ केक टोकन्स को अगर बाय करते हैं एंड उन्हें यहाँ पर स्टेक पर लगा देते हैं तो उसके बदले में आपको यहाँ पर पैसिव इनकम जनरेट होती रहेगी। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि ऑटो केक, मैनुअल केक, ये क्या है मैं आपको ये आगे बताने वाला हूँ। A P Y, A P R क्या है ये आपको आगे बताने वाला हूँ मैं। यहाँ पर आप देख सकते हो अर्न टी एच जी जो थेटन अरीना कॉइन भी अगर आप अर्न करना चाहते हो तो सिंपल सा आप जैसे केक को यहाँ पर स्टेक पर लगाओगे उसके बदले में आप लोग यहाँ पर इस टोकन को अर्न कर सकते हैं। उसी तरीके से गाइस अगर आप लोग केक टोकन को यहाँ पर स्टेक करेंगे तो आपको एस वन टोकन की अर्निंग होगी। तो यहाँ पर आप लोग ये कैसे पता लगेंगे कि आपको कितना यहाँ पर प्रॉफिट होगा, राइट। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि auto cake and manual cake के बीच के अंदर डिफरेंस क्या है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं ऑटो केक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ऑटो केक के अंदर यहाँ पर आपको ए पी वाई शो हो रहा है यानी एनुअल परसेंटेज ईयर। तो यहाँ पर मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मानकर चलो मैंने यहाँ पर एक हज़ार डॉलर जो है, एक हज़ार डॉलर यानी one forty five cake token अगर मैं यहाँ पर स्टेक पर लगाता हूँ ऑटो वाले में, तो उसके बदले में मुझे एक साल के अंदर गाइस 617 डॉलर का प्रॉफिट होगा। यहाँ पर आप डॉलर मत देखो, आप केक देखो कि आपने 145 स्टेक पर लगाया एंड एक साल के अंदर आपको यहाँ पर अप्रोक्स अप्रोक्स 90 केक टोकन का प्रॉफिट होगा। मानकर चलो एक हज़ार डॉलर लगाया और आपको मिला 617 डॉलर का प्रॉफिट। और यहीं पर अगर आप बैंक में इन्वेस्ट करते हो सत्तर हज़ार रुपये तो मेरे हिसाब से वहाँ पर आपको कुछ भी प्रॉफिट नहीं है अगर पर ईयर के हिसाब से भी देखा जाए। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर एक दिन का भी देख सकते हैं, सात दिन का भी देख सकते हैं, तीस दिन का भी देख सकते हैं। अगर आप एक हज़ार डॉलर यहाँ पर स्टेक लगाते हैं तो यहाँ पर आप लोग forty dollar per month earn करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप लोग इनकी डॉलर की वैल्यू को मत देखो, आप केक टोकन को देखो। अब केक टोकन की वैल्यू अगर बढ़ती है तो उस हिसाब से आपका प्रॉफिट भी बढ़ेगा। अगर केक टोकन की वैल्यू यहाँ पर डाउन होती है तो आपका यहाँ पर प्रॉफिट भी डाउन होगा, राइट। तो यहाँ पर आप जितने टाइम के लिए भी लगाना चाहते हो, पाँच साल के लिए लगाओगे अगर यहाँ पर स्टेक पर, तो आपको तकरीबन तकरीबन दस हज़ार डॉलर से भी ज़्यादा का यहाँ पर प्रॉफिट होगा। आपको यहाँ पर डॉलर नहीं देखना, आपको ये देखना है कि आपको टोकन्स कितने मिलेंगे। तो यहाँ पर आप लोग खुद कैलकुलेट भी कर सकते हो कि अगर आप जितना इन्वेस्ट कर रहे हो उस हिसाब से आप लोग एक दिन सात दिन में कितना प्रॉफिट बना सकते हैं। उसके बाद बात की जाए दोस्तों मैनुअल केक की, जहां पर एपीआर यानी एनुअल परसेंटेज रिटर्न, तो यहां पर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं।
क्लिक करने के बाद मान के चलो यहाँ पर मैंने दोस्तों हज़ार डॉलर इन्वेस्ट किया। इन्वेस्ट करने के बाद अब यहाँ पर होता क्या गाइस, एपीवाई और एपीआर में क्या होता है कि एपीआर के अंदर आप लोग जो भी टोकन्स को अर्न कर रहे हैं उसे यहाँ पर आप लोग कंपाउंड कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली विड्रॉ कर सकते हैं। पर डे के हिसाब से आपको जो भी प्रॉफिट मिलता रहेगा आप लोग चाहें तो उसे या तो इसी में वापस ऐड कर सकते हैं, यानी पर डे यहाँ पर आप लोग जो भी प्रॉफिट करेंगे, यहाँ पर 1.34 डॉलर का आपको पर डे प्रॉफिट हो रहा है, तो आप लोग चाहें तो इसे कंपाउंड कर सकते हैं या फिर डेली का यहाँ पर डायरेक्टली विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन ऑटो केक में क्या होगा, बार बार जो भी आपका प्रॉफिट बन रहा है ये आपके मेन जितना भी आपने स्टेक किया था इतने टोकन इन इन केक टोकन के अंदर ऐड होता रहेगा आपका प्रॉफिट भी। तो मतलब एक तरीके से देखा जाए तो ऑटो केक में ज़्यादा फ़ायदा देखने हमें मिलता है, राइट। तो यहाँ पर मैं आपको दोस्तों स्टेक भी करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको A P Y and A P R के बीच का डिफरेंस पता लग चुका है। तो यहाँ पर मैं आपको अब ये दिखाता हूँ किस तरीके से आप लोग स्टेक पर लगा सकते हैं। जैसा कि मैंने आपके सामने यहाँ पर फोर केक टोकन को बाय किया था, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ गाइस, ऑटो केक को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आने के बाद आपको इनेबल पूल करने का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आप स्टेक करना चाहते हो उससे पहले आपको यहाँ पर इनेबल करना पड़ेगा। इनेबल के ऊपर मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मेरे मेटामास्क के ऊपर एक पॉपअप आया जहाँ पर मुझे zero point zero eight dollar की फ़ी देनी पड़ेगी, यही कोई तीन चार रुपये की। कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना। कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा वेट करना है आपको एंड यहाँ पर अभी आपको जो स्टेक करने का फीचर देखने को मिल जाएगा। अभी तुम लोग देख सकते हो पर यहाँ पर मेरा मैसेज आ चुका है कॉन्ट्रैक्ट इनेबल्ड। सो यहाँ पर मेरे को स्टेक का ऑप्शन देखने को मिल चुका है। अभी क्या करना है, सिंपल से आपको स्टेक के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास जितने भी केक टोकन हैं उनको यहाँ पर स्टेक लगा देना है। तो मैंने आपको दोनों का डिफरेंस बता दिया, ऑटो केक में और मैनुअल केक में। तो आपको जो भी सही लगे उस हिसाब से यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो, राइट। सो यहाँ पर मैंने मैक्स को सेलेक्ट किया और उसके बाद आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आपके मेटामास्क पे पॉपअप आएगा, तो आपको ध्यान रखना है कि आपके पास बीएनबी होनी चाहिए फ़ी पे करने के लिए। तो कंफर्म के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो हमारी ट्रांजैक्शन हो चुकी है यहाँ पर सबमिटेड और कंफर्मिंग चल रहा है, तो मैं यहाँ पर वेट कर लेता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास मैसेज भी आ चुका है पर नोटिफिकेशन में कि यहाँ पर मेरा जो है केक टोकन स्टेक पे लग चुका है। अभी कैसे आपको पता लगेगा कि आपको कैसे प्रॉफिट हो रहा है, राइट। सो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने जितने भी आ, केक को स्टेक पर लगाया, लाइक मैंने यहाँ पर फोर को लगाया, <clears throat> तो यहाँ पर मैं गाइज एंटर कर देता हूँ। आपको डॉलर में अमाउंट एंटर करनी है, ठीक है। तो twenty seven point nine eight dollar की वैल्यू के यहाँ पर मैंने केक को स्टेक पर लगाया, तो यहाँ पर मुझे दोस्तों एक साल में इतने डॉलर का प्रॉफिट होगा, यानी सत्रह डॉलर का। अब डॉलर मत देखो, उसके केक देखो कितने आपको केक एक साल में मिलेंगे, 2.5 केक मिलेंगे। अब यहाँ पर आपको फ़ायदे की बात तो मैंने बता दी, अब यहाँ पर आपको क्या रिस्क फैक्टर रहेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप लोग किसी भी टोकन को यहाँ पर स्टेक पर लगा रहे हो, बेसिकली आपको केक को ही लगाना पड़ेगा, केक को स्टेक करके आप किसी दूसरे टोकन को यहाँ पर अर्न कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर केक टोकन को स्टेक पर लगा रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक केस में लॉस हो सकता है, और वो केस है दोस्तों अगर आप लोगों ने जिस भी वैल्यू के ऊपर केक टोकन को बाय किया था, फॉर एग्जाम्पल मैंने पाँच डॉलर के अंदर एक केक को बाय किया था, अगर केक की वैल्यू पाँच डॉलर से चार डॉलर चली गई तो यहाँ पर मुझे एक तरीके का लॉस ही हुआ। तो आपकी जो भी स्टेक पर आपने लगाए हैं ये आपके मार्केट वैल्यू के ऊपर डिपेंड करेंगे। मैंने यहाँ पर चार केक को स्टेक पर लगाया तो एक साल के बाद मुझे इतने केक मिलेंगे। और अगर दोस्तों यहाँ पर एक केक की वैल्यू पाँच डॉलर से चार डॉलर आ गई तो मुझे एक तरीके का लॉस रहेगा। अगर केक डॉलर की यहाँ पर वैल्यू पाँच डॉलर से चली गई सात डॉलर, तो उस केस में यहाँ पर मुझे ओवरऑल प्रॉफिट होगा। तो आपको लॉस एंड प्रॉफिट दोनों चीज़ें यहाँ पर पता लग चुकी है किस तरीके से आप लोग यहाँ पर पैसिव इनकम जनरेट कर सकते हो Pancakeswap के थ्रू। आप लोगों को दोस्तों जो भी प्रॉफिट होगा वो यहाँ पर आपके केक प्रॉफिट में शो होता रहेगा। तो अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर zero point zero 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 one cake token को अर्न किया है। तो आपको जितना भी ज़्यादा का आप यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे उस हिसाब से यहाँ पर आपको प्रॉफिट होता रहेगा। और अपने ही रिस्क के ऊपर यहाँ पर इन्वेस्ट करना मैंने आपको दोनों फैक्टर बता दिए हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपको अपने टोकन्स को यहाँ पर अनस्टेक करना है तो अनस्टेक भी आप लोग कर सकते हैं। आप लोगों को यहाँ पर माइनस के ऊपर क्लिक करना है, जितने भी आपके पास केक हैं वो केक को यहाँ पर आपको एंटर करना है, कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है एंड आपके मेटामास्क पर एक जाएगा पॉपअप, सिंपल सा आपको एक छोटी सी फ़ी पे करनी है दस पंद्रह रुपये की, आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। जैसे कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो आपके केक टोकन स्टेक पर लगे हुए थे वो यहाँ पर अनस्टेक हो जाएंगे और अनस्टेक होने के बाद आपके केक टोकन वापस से आपके मेटामास्क में ऐड हो जाएंगे। तो अभी मेरे मेटामास्क में जीरो केक आपको शो हो रहा है, राइट। तो यहाँ पर मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, एक बार मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो यहाँ पर रिफ्रेश करने के बाद मैं चलता हूँ दोस्तों, यहाँ पर मेटामास्क के अंदर भी आप लोग देख पाएंगे मेरे केक वापस आ चुके हैं एंड यहाँ पर भी वेबसाइट के अंदर भी जो हमारे केक है वो अनस्टेक हो चुके हैं। तो जब चाहें आप लोग अपने केक टोकन को अनस्टेक भी कर सकते हैं। उसी के साथ आपको यहाँ पर दोस्तों लॉटरी का भी सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो कि हम लोग आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। ऑलरेडी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो चुकी है। साथ में यहाँ पर आपको गेमिंग एनएफटी भी देखने को मिल जाती है। इन सबको यहाँ पर आप लोग खुद भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आप लोगों की डिमांड आती है कि इसका नेक्स्ट पार्ट आप लोगों को चाहिए इन सभी एक्टिविटी के बारे में, तो वो मैं आप लोगों के लेकर आऊँगा, लेकिन आपको उसके लिए इस वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे बताना होगा। और ये वीडियो आप लोगों के लिए कितनी हेल्पफुल रही वो भी आप लोग मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बता सकते हो। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोग इस किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।